हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Renu Singh, department of botany, government P government PG college Kaladera. Students, हमने पिछले टर्न पे या पिछले लेक्चर में टॉपिक रूट चालू किया था। हमने उसके करेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे, उसका प्राइमरी स्ट्रक्चर देखा था, उसमें जोनेशन यानी जोन्स हैं, उसके एलएस में हमें जोन्स दिखाई देते हैं, हमने उन जोन्स का अध्ययन किया था। आज हम बात करते हैं रूट एपिकल मेरिस्टेम, अर्थात जिस तरह से शूट में यानी स्टेम में एपिकल मेरिस्टेम होता है जो कि उसकी वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, इसी तरह से रूट में भी एपिकल मेरिस्टेम पाया जाता है जो इसकी सबसे टिप या एंड पॉइंट पर उपस्थित होता है। जो रूट एपिकल मेरिस्टेम है वो रूट के ग्रोथ के लिए आवश्यक है। प्ररोह शीर्ष व मूल शीर्ष दोनों संरचनाओं में कुछ आधारभूत अंतर पाए जाते हैं जो कि निम्न प्रकार से हैं। मूल शीर्ष अपेक्षाकृत अधिक छोटा होता है। मूल शीर्ष में पर्व संधियाँ एवं पर्व नहीं पाई जाती। मूल शीर्ष में रूट स्टेम की तरह नोड्स एवं इंटरनोड्स यानी पर्व एवं पर्व संधियाँ नहीं पाई जाती। मूल शीर्ष में मूल रोम क्षेत्र पाया जाता है। रूट एपेक्स या मूल शीर्ष में पर्ण आद्यक नहीं पाए जाते। मूल शीर्ष पर मूल गोप पाई जाती है, यानी मूल शीर्ष पर रूट कैप पाई जाती है, जिसकी वजह से यहाँ विभाज्योतक की स्थिति अंतिम सिरे से हटकर थोड़ी अलग हो जाती है। प्ररोह शीर्ष की तुलना में मूल शीर्ष अपेक्षाकृत सरल व सुस्पष्ट होता है। मूल शीर्ष विभाज्योतकी संगठन को समझने के लिए शूट एपिकल मेरिस्टेम की तरह ही कई सारे वाद या थ्योरीज दी गई हैं, जिसमें से पहली थ्योरी है apical cell theory. Apical cell theory यानी कि वो ये दर्शाती है कि एक एपिकल सेल से ही पूरी रूट का विकास हुआ है, जिसे हम एपिकल सेल थ्योरी कहते हैं। एपिकल सेल थ्योरी जो है नाजेली ने अठारह सौ अट्ठावन में प्रस्तुत की थी। इस सिद्धांत के अनुसार मूल शीर्ष का निर्माण केवल एक अग्रस्थ कोशिका से होता है। यह कोशिका चतुष्फल की आकृति की होती है। इसकी तीन ऊपरी विभाजनशील सतहों से इसकी तीन एपिकल सेल जो है वो चतुष्फल की आकृति की होती है। इसकी तीन ऊपरी विभाजनशील सतहों से मूल के विभिन्न ऊतक विकसित होते हैं, अर्थात इससे संपूर्ण जड़ की वृद्धि होती है। मूल गोप का निर्माण आधारीय आधारीय जो विभाजनशील सतह है उससे होता है। हम चित्र में देखें, ये रूट टिप का सेक्शन है जो कि एनलार्ज्ड व्यू है। इसमें सेंटर में जो बता रखा है वो है apical cell, tetrahedral apical cell.
जो एपिकल सेल है, हमने बात करी कि चतुष्फलकीय है, यानी टेट्राहेड्रल शेप में है तो जो ऊपरी तीन विभाजनशील सतह हैं, उनसे जो रूट के विभिन्न उत्तक होते हैं, कोर्टेक्स, एंडोडर्मिस, पेरिसाइकिल इत्यादि जो भी हैं, वो विकसित होते हैं, अर्थात इससे संपूर्ण जड़ की वृद्धि होती है और जो मूल गोप का निर्माण होता है, वो इसकी आधारीय जो सेल है, इससे रूट कैप या मूल गोप का निर्माण होता है। वर्तमान बॉटनिस्ट के अनुसार टेरिडोफाइट्स में तो इस तरह की मूल शीर्ष उपस्थित हो सकती है, परंतु एंजियोस्पर्म में इस प्रकार का मूल शीर्ष नहीं पाया जाता। अर्थात ये थ्योरी जो है वो टेरिडोफाइट्स पर तो लागू होती है, किंतु एंजियोस्पर्म में एपिकल सेल थ्योरी लागू नहीं होती। <clears throat> जो दूसरी थ्योरी है हिस्टोजन थ्योरी, जो हैंस्टीन ने अठारह सौ अड़सठ में दी थी, इनके अनुसार प्ररोह शीर्ष के समान ही मूल शीर्ष संगठन भी तीन प्रकार की उत्तकजन कोशिकाओं क्रमशः डर्मेटोजन, पेरिब्लम व प्लेरोम के द्वारा निर्मित होता है। हैंस्टीन ने शूट एपिकल मेरिस्टेम थ्योरी दी थी, हिस्टोजन थ्योरी दी थी, जो कि शूट एपिकल मेरिस्टेम के लिए शूट एपिकल, शूट एपेक्स के लिए लागू होती है। किंतु उनका कहना है कि शूट एपिकल मेरिस्टेम के समान ही मूल शीर्ष संगठन भी तीन प्रकार की हिस्टोजेनिक सेल्स हैं, उनसे निर्मित होता है। डर्मेटोजन यानी त्वचाजन, जिससे कि डर्मल टिश्यू सिस्टम, पेरिब्लम यानी कि जिससे कोर्टेक्स, एंडोडर्मिस यानी ग्राउंड टिश्यू सिस्टम विकसित होता है, और प्लीरोम यानी जिससे वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम डेवलप्ड होते हैं। ये तीनों क्रमशः बाह्य त्वचा, वल्कुट तथा संवहन ऊतकों का निर्माण करते हैं। इसके अतिरिक्त जड़ों में एक और विभाज्योतकी क्षेत्र यानी कैलिप्ट्रोजन भी पाया जाता है, जो रूट कैप या मूल गोप के विकास के लिए उत्तरदायी है। हैबरलैंड के अनुसार इसी हिस्टोजन थ्योरी की श्रृंखला में, यानी इसी के साथ साथ ही हैबरलैंड ने 1914 में ये बताया कि मूल शीर्ष में तीन प्रकार के विभाज्योतक क्षेत्र पाए जाते हैं, जिनको क्रमशः अधिक त्वक, भरण विभाज्योतक तथा प्राक एधा कहते हैं। ये मूलीय त्वचा, भरण उत्तक एवं संवहन तंत्र का निर्माण करते हैं, यानी ये dermal tissue system, comma ground tissue system और वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम का निर्माण करते हैं। सामान्यतया इसे उत्तकजन सिद्धांत की पुनरावृत्ति भी कही जा सकती है। हैबरलैंड के अनुसार जो मूल शीर्ष है उस पर उपस्थित प्रारंभिक या विभाज्योतकी कोशिकाओं की प्रकृति एवं आकार, सॉरी प्रकार के आधार पर निम्न चार प्रकार के मूल शीर्ष पाए जाते हैं। यानी हैबरलैंड ने चार प्रकार के मूल शीर्ष या रूट एपेक्स बताए थे, जिसमें से पहला है रेनुनकुलस टाइप। हम इसको डिस्कस करने से पहले इस चित्र को देखते हैं। इसमें ये एलएस व्यू है रूट का। इसमें जो डर्मेटोजन यानी जिससे कि डर्मल टिश्यू सिस्टम जो है वो विकसित हो रहा है। पेरिब्लम जो है सेकंड है, उससे ये वाला हिस्सा विकसित हो रहा है, यानी जो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम है वो पेरिब्लम से, और जो प्लीरोम है वो थर्ड हिस्टोजेनिक परत है जिससे कि वैस्कुलर तंत्र का निर्माण होता है। तो इस तरह से डर्मेटोजन, पेरिब्लम और प्लीरोम हिस्टोजन थ्योरी के ये तीन पार्ट हैं। अब पुनः हम जो हैबरलैंड ने चार प्रकार के मूल शीर्ष बताए हम उन पे आते हैं, जिसमें से पहला है रेननकुलस प्रकार का। इस प्रकार के मूल शीर्ष में प्रारंभिक कोशिकाएँ या विभाज्योतकी कोशिकाएँ केवल एक पंक्ति में होती है। इससे जड़ के विभिन्न क्षेत्रों का निर्माण होता है तथा इसी से मूल गोप भी बनता है। मूल गोप से परिवर्तित कुछ कोशिकाएँ मूलीय त्वचा या बाह्य त्वचा में विभेदित हो जाती हैं। इस प्रकार से मूल शीर्ष, इस प्रकार के जो मूल शीर्ष हैं वो रेननकुलेसी व लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों में पाया जाता है या पाए जाते हैं, इसीलिए इसे रेननकुलस टाइप भी कहा जाता है। अगर हम चित्र में देखें रेननकुलस प्रकार का, तो ये पहला वाला जो चित्र है फर्स्ट, ये दर्शा रहा है रेननकुलस प्रकार का। इसमें केवल एक ही परत सेल्स की पाई जाती है, यहाँ पर उसी से ही सारे जो हैं उत्तक विकसित होते हैं। जो द्वितीय प्रकार का है वो है कैजुराइना टाइप। इस प्रकार के मूल शीर्ष में कैजुराइना टाइप प्रकार के जो मूल शीर्ष हैं इसमें विभाज्योतक की दो परतें उपस्थित होती हैं, यानी यहाँ दो लेयर्स हैं। इसमें से अंदर वाली परत से संवहन उत्तक या केंद्रीय सिलेंडर व बाहर वाली परत से वलकुट, बाह्य त्वचा एवं मूल गोप बनते हैं। ये इस प्रकार के जो मूल शीर्ष हैं वो कैजुराइनेसी व प्रोटिएसी कुल के पौधों में पाए जाते हैं। मुख्यतया हम ये कह सकते हैं कि जो भी या जितने भी प्रकार के ये मूल शीर्ष जो हैबरलैंड द्वारा दिए गए थे उनमें मुख्यतया परतों का ही अंतर है या परतों का ही डिफरेंस है। रेननकुलस टाइप में केवल एक प्रकार, एक तरह के सेल्स की परत बनती है और कैजुराइना में विभाज्योतक की दो परतें उपस्थित होती है और अंदर से वाली परत से वैस्कुलर तंत्र, केंद्रीय भाग या बाहर वाली परत से वलकुट, बाह्य त्वचा एवं मूल गोप का निर्माण होता है। जो तीसरे जो हम डायग्राम में देखते हैं तो ये है एक प्रकार के सेल्स यहाँ, एक लेयर यहाँ है और एक लेयर यहाँ है, तो यानी दो सेल्स की लेयर यहाँ उपस्थित है, दो परतें उपस्थित है, जिससे इससे बाहर जो है यानी कि ग्राउंड टिश्यू सिस्टम और इन वाले सेल से केंद्रीय भाग विकसित होगा। थर्ड प्रकार का है सामान्य प्रकार का या जनरल टाइप। अधिकांश जो डाइकोट्स हैं उनमें आद्यकों की तीन परतें पाई जाती है, जिनमें से बाहरी वाली परत से बाह्य त्वचा तथा मूल गोप, मध्य परत से वलकुट तथा अंदर वाली तीसरी परत से केंद्रीय सिलेंडर का विकास होता है। तो यानी सामान्य प्रकार का जो मूल शीर्ष है उसमें तीन परतें पाई जाती हैं। डायग्राम देखें तो ये इस तरह से है। चौथा है मेज टाइप या मक्का प्रकार हम कह सकते हैं। इस प्रकार के मूल शीर्ष में चार परतें पाई जाती हैं। सबसे बाहरी परत कैलिप्ट्रोजन कहलाती है, इससे मूल गोप बनती है। भीतर वाली परतें क्रमशः मूलीय त्वचा, वलकुट एवं केंद्रीय सिलेंडर का निर्माण करती है और मोनोकोट्स में प्राय इस प्रकार का मूल शीर्ष पाया जाता है। मेज जो कि मोनोकोट है तो मोनोकोट्स में प्राय इस प्रकार का मूल शीर्ष पाया जाता है। इस तरह से हेबरलैंड ने ये चार प्रकार के मूल शीर्ष दिए थे। पहला रेनंकुलस टाइप, दूसरा कैजुराना टाइप, तीसरा जनरल टाइप और चौथा मेज टाइप। और चारों में केवल परतों की संख्या का अंतर पाया जाता है। अब हम बात करते हैं तीसरी थ्योरी, कॉर्पर कप्पे थ्योरी। यह थ्योरी श्यूप ने 1917 में प्रस्तुत की थी। इसके अनुसार मूल शीर्ष में दो प्रकार के विभाज्योतकी क्षेत्र पाए जाते हैं, जिनकी सेल्स विभाजन तल में भिन्न होती है। शुरू में दोनों ही क्षेत्रों की कोशिकाओं में विभाज प्रथम विभाजन अनुप्रस्थ तल में होता है। इसके बाद उनसे बनने वाली दो संतति कोशिकाओं में से एक लंबवत रूप से विभाजित होती है। जैसे जैसे विभाजन का क्रम आगे बढ़ता है, उसके साथ ही यह विभाजित क्षेत्र की आकृति उल्टे टी के समान हो जाती है। यह कॉर्पर क्षेत्र है, यानी कि इसमें शुरुआत में एक सेल है, उसका अनुप्रस्थ विभाजन होता है, यानी प्रथम तल में अनुप्रस्थ विभाजन अनुप्रस्थ तल में होता है, जिससे दो संतति कोशिकाएँ लंबवत रूप से विभाजित होती हैं। और जो विभाज्योतक क्षेत्र की जो उल्ट आकृति उल्टे टी के समान जो सेल्स हैं वो कॉर्पर क्षेत्र कहलाती है। और मूल के कुछ भाग प्राय बाह्य क्षेत्र में विभाजन सीधे टी के रूप में होता है, उसे सीधे टी के रूप में होता है और यह क्षेत्र कप्पे टाइप या कप्पे प्रकार, कप्पे लेयर या कप्पे रीजन कहलाता है। तो यानी जो बाह्य क्षेत्र में जो सेल्स हैं वो एरिया कहलाता है कप्पे क्षेत्र, जिसमें सीधे टी के समान डिवीजन होते हैं, और कॉर्पर क्षेत्र में उल्टे टी के समान, यानी कि हम देखें यहाँ पर ये उल्टा टी और ये जो कप्पे क्षेत्र है इसमें यहाँ देखिए सीधा टी, तो यानी कि जिसमें उल्टा टी नज़र आता है वो कहलाता है कॉर्पर क्षेत्र, और जिसमें डिवीजन के बाद सेल्स में सीधा टी नज़र आता है वो कहलाता है कप्पे क्षेत्र। इसे ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी का बदला हुआ रूप ही माना जा सकता है। उसमें भी दो क्षेत्र बनते हैं, ट्यूनिका और कॉर्पस। तो कप्पे और कॉर्पर की तुलना ट्यूनिका व कॉर्पस क्षेत्र से की गई है। इसके बाद जो चौथा है वो है quiescent centre concept. Thomson and Clowes ने अठारह सौ अड़सठ में कुछ मोनोकोट्स, उदाहरण स्वरूप मेज़ के मूल शीर्ष में अनेक कोशिकाओं का एक समूह टोपीनुमा संरचना के रूप में देखा। इस संरचना की सेल्स निष्क्रिय व शांत होती हैं। इस क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, निष्क्रिय एवं शांत होती हैं, विभाजनशील नहीं होती। यह विभाजित कोशिकाओं के भंडार गृह के रूप में कार्य करती हैं। इस क्षेत्र की कोशिकाओं से डीएनए, आरएनए एवं प्रोटीन की मात्रा भी इनमें कम होती है और इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम व माइटोकॉन्ड्रिया इत्यादि भी कम होते हैं। इसके केंद्रक में केंद्रिक यानी न्यूक्लियोलस अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि इस क्षेत्र में हार्मोन सिक्रीशन होता है जो मूल वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। कई बार एग्जाम में ये डेफिनेशन के तौर पे क्विसेंट सेंटर के बारे में पूछा जाता है, तो उसका अर्थ या उसका उत्तर हम इस तरह से लिखेंगे कि जो क्रिसेंट सेंटर है ये मूल शीर्ष में अनेक कोशिकाओं के एक समूह है जो टोपीनुमा संरचना के रूप में पाया जाता है और इस संरचना की जो सेल्स हैं वो निष्क्रिय शांत होती हैं यानी इनएक्टिव होती हैं और विभाजनशील नहीं होती। यह विभाज्योतक कोशिकाओं के भंडार गृह के रूप में कार्य करती हैं। जब ज़रूरत होती है नए सेल्स की तो ये सेल्स एक्टिवली डिवाइड करने लग जाती हैं, अतः ये विभाजित कोशिकाओं के भंडार गृह के रूप में कार्य करती हैं, यानी आवश्यकता पड़ने पर इनमें सेल डिवीजन हो सकता है। इस क्षेत्र की कोशिकाओं में डीएनए, आरएनए एवं प्रोटीन भी कम मात्रा में पाया जाता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और माइटोकॉन्ड्रिया भी कम होते हैं। इसके केंद्रक में केंद्रिक भी अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और कुछ साइंटिस्ट का कहना यह है कि क्विसेंट सेंटर का जो काम है वो हार्मोन सिक्रेशन करने का है, जो कि रूट की वृद्धि को यानी ग्रोथ को नियंत्रित करता है। इसके साथ ही जो रूट एपिकल मेरिस्टेम है वो यहीं समाप्त होता है। अगले टर्म टर्न पर हम जो रूट का प्राइमरी स्ट्रक्चर है मेन, यानी उसके अगर हम सेक्शन काटें तो उसके एनाटॉमी जो प्राइमरी स्ट्रक्चर का है हम उसकी बात करेंगे। Thank you.